बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज आप सीखेंगे kfc के Authetic Chicken Tenders जो कि zinger burger में इस्तेमाल होते हैं या फिर वैसे ही आप crispy fried chicken जो बाज़ार से मंगाते हैं। ऑथेंटिक फुल प्रूफ रेसिपी है, घर में ही मौजूद चीज़ों से बनाएं। हमने लिया है chicken टेंडर। ये ब्रेस्ट का पीस नहीं होता, ये ब्रेस्ट से नीचे जो एक पीस लटक रहा होता है chicken में, ये वो होता है chicken टेंडर। ये वाला पीस आपने लेना है। इसमें जाएगा chicken powder, oregano, onion powder, garlic powder, salt, white pepper और पेपरिका। ये हम डालेंगे इसमें। और इसमें जाएगी योगर्ट। इसका पानी निकला हुआ हो, हंकट योगर्ट हमने इस्तेमाल करनी है। इसमें जाएगा मस्टर्ड पेस्ट और ऑयल। इसके बाद आपने इसको बेहतरीन तरीके से मिक्स करना है। और अब बस आपने जो chicken का मीट इस्तेमाल करना है वो आपने chicken टेंडर ही लेने हैं। आप अपने जो बुचर है उसको कह के लें कि ये chicken टेंडर्स मुझे चाहिए। इसको अच्छी तरह मिक्स कर लें और इसको लाजमी आपने ओवरनाइट छोड़ना है ताकि जो सारे मसाले हैं वो chicken में अच्छी तरह एब्जॉर्ब हों और जब आप chicken फ्राई करें तो वो जल्दी फ्राई हो, क्योंकि जितनी देर आप फ्राई करेंगे chicken उतना ड्राई हो जाता है। अब इसकी ब्रेडिंग तैयार करते हैं। ब्रेडिंग में मैंने लिया है ऑल पर्पस फ्लावर और इसमें जाएगा कॉर्न स्टार्च, साथ में इसमें जाएगा सॉल्ट, पेपरिका, गार्लिक पाउडर और बेकिंग पाउडर। बेकिंग पाउडर एक सीक्रेट इंग्रेडिएंट है जो कि ये सारे कमर्शियल जो है वो ब्रेडिंग में इस्तेमाल करते हैं, जिसकी वजह से ये क्रिस्पी देर तक रहता है, लेयरिंग बहुत अच्छी आती है। ये सारी चीज़ें आपके घर में मौजूद होंगी। एक दफ़ा आप ये ब्रेडिंग का मसाला बना के रख लें, मुख्तलिफ़ अपनी chicken की फ्राई recipes में ये इस्तेमाल करें। इसको खूब अच्छे तरीके से मिक्स कर लें और हमारी ब्रेडिंग ये रेडी है। अब बारी आती है कोटिंग की। Chicken ओवरनाइट मैरिनेट हो गया था। अब मैंने क्या करना है, पहले इसकी फ़र्स्ट कोटिंग करनी है। इसके लिए हमें ठंडा यख पानी चाहिए, तभी आपको परफेक्ट रिजल्ट मिलेगा। ढेर सारा पानी लेके उसमें आइस क्यूब डाल के रख लें बाउल में। पहले हमने ड्राई कोटिंग करनी है। कोटिंग का तरीका बहुत इंपॉर्टेंट है। आप देखें किस तरह से मसल मसल के आपने इसकी कोटिंग करनी है। एक बार हम इसकी ड्राई कोटिंग कर लेंगे जितने भी टेंडर के पीसेस हैं, इस तरह हाथों से मसल मसल के, और सारी ब्रेडिंग जब हो जाएगी इसके बाद आता है सेक्स, इसका जो सेकंड स्टेप है। ठंडे यख पानी में हमने इसको डिप करके फ़ौरन निकाल लेना है और जब सारा पानी इसका ड्रिप आउट हो जाए उसके बाद हम इसकी सेकंड लेयर अप्लाई करेंगे। शर्त इसकी ये है कि पानी बिल्कुल ठंडा होना चाहिए। आप आइस क्यूब डाल के पानी ठंडा रखें। इस तरह से हमने बस डिप करके निकाल लिया सारा। जब इसमें से पानी स्क्वीज़ आउट हो जाएगा, हम दोबारा जो हमने ब्रेडिंग बनाई है इसकी, उसमें अच्छी तरह इसको हाथों से मसल के इसकी ब्रेडिंग तैयार करेंगे। कोटिंग अच्छी होनी चाहिए और बस आपने कोटिंग अच्छी कर ली तो आपका रिज़ल्ट परफेक्ट। उसके बाद आप इसको हल्के से झटकेंगे तो ये इस तरह से रिज़ल्ट आएगा। ये ठंडे पानी और बेकिंग पाउडर की वजह से जब आप फ्राई करेंगे तो ये क्रिस्पी और क्रंची होगा। सारी ब्रेडिंग हो गई है। इसी स्टेज पर आप इसको फ्रीज़ भी कर सकते हैं, जब दिल करे निकालें और गरम-गरम तेल में फ्राई करें। अब आती है बारी इसकी फ्राई करने की। तेल जो है वो गर्म होना चाहिए। अच्छे गरम तेल में आपने इसको डालना है। दो से तीन मिनट आपने इसको हॉट ऑयल बिल्कुल हाई हीट पे पकाना है और चमचा बिल्कुल नहीं चलाना। तीन से चार मिनट के बाद आपने इसकी साइड चेंज करनी है और मीडियम टू हाई कर देना है। हाई हीट से टेम्परेचर आपने मीडियम टू हाई पर ले आना है। किसी भी स्टेज पर आपने इसको लो हीट पर नहीं फ्राई करना, वरना ये सॉगी हो जाएंगे। Seven to eight minute medium to high flame पर हम इसको कुक करेंगे और इस दौरान इसकी साइड्स चेंज करेंगे। आप देखें कितने परफेक्ट इसकी क्रिस्पी क्रंची लुक आ रही है, जैसे कि आप बाज़ार से लेके आते हैं। तकरीबन सेवन मिनट के बाद हमारा परफेक्टली ये crispy KFC chicken tender ready है। आप देख सकते हैं कितना परफेक्ट रिजल्ट आया है और जब आप ये खाएंगे तो आप कभी भी बाज़ार से नहीं मंगवाएंगे। इस रेसिपी से आप घर बैठे कारोबार भी शुरू कर सकते हैं। ये बेस्ट रेसिपी है और आपने इसको किसी स्ट्रेनर में निकालना है, किसी बटर पेपर, अखबार या टिश्यू पेपर पे नहीं निकालना, वरना ये सॉफ्ट हो जाएंगे। बहुत ही परफेक्ट रिजल्ट आया है इन KFC chicken tenders का। अपने पसंद के हॉट सॉस के साथ, केचप के साथ आप इसको एंजॉय करें। और chicken हमारा प्रॉपरली गल गया है और आप देखें कितना सॉफ्ट और मॉइस्चर इसमें मौजूद है। तो ये रेसिपी आपने ज़रूर ट्राई करनी है।